हम लोग जो है आज की क्लास में एक मूवी से सीखेंगे और ख़ास करके ये बात हम लोग जानेंगे कि आखिर इस मूवी में ऐसा क्या है जो रिकमेंड मैं कर रहा हूँ फ़िलहाल। और देखो, कोचिंग वाला नहीं करता है कभी रिकमेंड, मैं सच सच बताता हूँ। कोचिंग की अपनी मजबूरी है, तो कोचिंग कभी भी आसान रास्ता छात्रों को नहीं दिखाता है कि आप आसान रास्ते के साथ जो है वो मतलब जाइए। तो हम लोग एक अच्छा रास्ता देखेंगे, आसान रास्ता भी देखेंगे जिसके ज़रिए सफलता संभव है। तो जो एस्पिरेंट हैं उनको जो अपना नॉलेज बढ़ाना है, तो वो जो नॉलेज बढ़ाना चाहिए उनको उनको आसान जो चीज़ है जो आसानी से लंबे समय तक याद रहे उस तरीके से। तो आज मैं पहले फिल्म की चर्चा करता हूँ कि आखिर इसमें क्या है जो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। तो छात्र क्या सीखे, ये मैंने देखा है, ये द लास्ट समुराई है, इस मूवी का है और इसके हीरो थे ये टॉम क्रूज़। और इस व्यक्ति को विलेन नहीं बोला जा सकता है, ठीक है ना। टॉम क्रूज़ इन्हीं से लड़ने के लिए बुलाए जाते हैं, इनको विलेन नहीं बोला जा सकता है। दरअसल वो एक समुराई कल्चर के समुराई हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जापान के डेवलपमेंट के बारे में। तो ये कहा जाता है कि देवता जो है ना, कि देवताओं ने, अच्छा अच्छा ये ऑन है, कि देवताओं ने समंदर में एक तलवार डुबाई, ठीक है। देवताओं ने समंदर में एक तलवार डुबाई और तलवार को जब बाहर निकाला ना, तो उस तलवार से निकल के पांच बूंदे समुंदर में गिर गई। और ये जो पांच बूंदे समुंदर में गिर गई वो जापान के पांच टापू बने। तो जापान पांच टापुओं पे है, होकाइडो, होन्शू वगैरह। तो सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट को मालूम होना चाहिए कि इधर से लेके यहाँ तक कौन-कौन से टापू हैं। जापान का जो राजधानी है टोक्यो, आखिर वो किस टापू पर है, ये बेसिक जानकारी उसकी होनी चाहिए। जापान के बारे में आखिर क्यों पूछा जाता है और क्यों हम लोग पढ़ते हैं, तो वो सब भी आज हम लोग जान जाएंगे यहाँ पे बहुत आराम से, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं सबसे पहले ये रहे टॉम क्रूज और ये रहा उनका अपोनेंट यहाँ पर। तो ये कैप्टन की भूमिका में है मूवी में, जो इस व्यक्ति से लड़ते हैं द लास्ट समुराई में। तो द लास्ट समुराई की जो कहानी है जिसे छात्रों को सीखने की ज़रूरत है वो ये है कि समुराई कल्चर जो है वो छात्रों के लिए बहुत ज़रूरी है। समुराई कल्चर का मतलब ये हो गया कि समुराई योद्धा जो होते थे वो सुबह में पहली किरण के साथ ही वो जग जाते थे और लास्ट तक, अंत तक, भले युद्ध चल रहा हो या नहीं चल रहा हो, उनका काम ही था लड़ना और राजा की हिफाजत करना। तो इस काम के लिए वो हमेशा प्रैक्टिस में रहते थे। साल में सातों दिन, और तीन सौ पैंसठ दिन लगातार ही। और साथ ही में ये सीखने की ज़रूरत है, जब इतने ही अच्छे लोग थे तो आखिर ख़त्म क्यों हो गए? तो ख़त्म इसलिए हो गए समुराई क्योंकि समुराई ने लड़ने के पुराने तौर तरीके पर ही अपना ध्यान दिया, यानी कि वो तलवार से लड़ते थे और नए तरीकों को नहीं अपनाया। जैसे बम गोला बारूद जैसे आ रहा था तो उस तरीकों को उन्होंने नहीं अपनाया। तो इन सब चीज़ों को छात्र जीवन से कोरिलेट करेंगे। सबसे पहले तो मूवी हमेशा छात्रों को देखनी चाहिए, लेकिन सेलेक्टेड सेलेक्टेड मूवी देखनी चाहिए, हर मूवी पर ध्यान नहीं देना चाहिए। तो मैं मूवीज़ की लिस्ट दे दूंगा, बता दूंगा कि ये मूवी देखनी है और इस मूवीज़ में ऐसा क्या है जो हमें सीखने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले the last samurai पर ही रहते हैं, फिर मैं एक दूसरी मूवी है उसके बारे में चर्चा कर दूंगा। तो the last samurai में हम ये देखते हैं कि जापान का एक राजा होता है, राजा का नाम है मैनजी, जो कम उम्र का राजा है लेकिन प्रगतिशील सोच का है। वो चाहता है कि पूरी दुनिया से समझदार लोग जापान में आएँ और जापान का विकास करें। लेकिन साथ में एक समस्या भी है कि रेल रोड जब वो बिछा रहा होता है राजा, तो रेल रोड को तोड़ दिया जाता है बार बार। राजा का जो सहायक है ओमुरा, उसका पूरा नाम तो कुछ और है, ओमुरा जो है वो राजा से कहता है विकास करने के लिए, क्योंकि ओमुरा जो है ना हर विकास की परियोजनाओं में मोटा पैसा खाता है और काफ़ी अमीर बनता जाता है। दूसरी तरफ है समुराई जो विद्रोह किए हुए हैं राजा के अगेंस्ट में। तो विद्रोह जो है वो गलत नहीं है, राजा के खिलाफ अगर विद्रोह में खड़े नहीं होते समुराई तो राजा को कब का ओमुरा रास्ते से हटा देता। तो वो समुराई भी इस बात को जानते हैं कि राजा का विरोध करके वो राजा की रक्षा कर रहे हैं। ठीक है, ये मूवी को एक बार फिर से हम लोग देखेंगे, दिखाएंगे, तो उसके बारे में फिर और डिटेल से हम लोग और बताएंगे। अभी इसमें यहाँ यहीं तक रखते हैं। फिर जब इनको बुलाया जाता है तो ये देखते हैं कि जापान की फ़ौज जो है ना, विद्रोही कबीले जो यानी कि समुराइयों से लड़ने में सक्षम नहीं होते हैं, तो इनको ट्रेनिंग देने के लिए ओमुरा बुलाता है कि आप ट्रेन करिए हमारे आर्मी को। तो आर्मी को जब ट्रेन किया जाता है तो ये सीधे नहीं लड़ पाते आर्मी, तो बोलता है कि नहीं ये नहीं लड़ पाएंगे। तो समुराइयों से जंग में जब इनको उतार दिया जाता है तो ये भी समुराइयों से यानी कि इसके कबीले के लोगों से लड़ने के लिए पहुंच जाते हैं। लेकिन जब ये कबीले से लड़ने के लिए पहुंचते हैं तो एक योद्धा होता है जो इन पे भारी पड़ रहा होता है, लेकिन अपने ट्रिक से उसको वो जान से मार देते हैं। जो कवच में होता है, एक खास तरह के कवच में मुँह का ढक करके दैत्य जैसा, तो उसको वो मार देते हैं। अब ये व्यक्ति है जो जो सरदार है समुराइयों का, उसने सपना देखा होता है कि वाइट टाइगर वगैरह खुद को डिफेंस कर रहा है, और ऐसा उसको दिखता है कि ये व्यक्ति वाइट टाइगर वाला ही कुछ इशू घुमा रहा है, तो इसको जान से नहीं मार के इसको पकड़ लेता है। तो एक जो है ना, एक आर्ट होती है, ये कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है, कि जब समुराई जब हार की शर्मिंदगी बर्दाश्त नहीं कर लेते, कर पाते हैं तो वो हाराकिरी करते हैं। हाराकिरी का मतलब ये है कि कोई समुराई अगर हार जाता है ना किसी युद्ध में और ज़िंदा बच जाता है, युद्ध में मारा जाना वहाँ गौरव की बात है, अगर ज़िंदा बचता है तो हाराकिरी को फॉलो करता है, यानी खुद की हत्या कर लेता है, खुद को मार लेता है वो। जैसे अपने यहाँ जैन समुदाय में भी है संथारा, ठीक है, जिसमें कि लोग ओल्ड एज हो जाते हैं ना तो अन्न जल का त्याग कर देते हैं और इस हिसाब से अपना शरीर का त्याग करते हैं। श्रवण बेलगोला में यही चंद्रगुप्त मौर्य ने भी किया था। तो यहाँ पर हाराकिरी में क्या है कि जब हार की शर्मिंदगी बर्दाश्त नहीं कर पाए किसी कारण से तो खुद को मार लेते हैं, इसको हाराकिरी बोलते हैं। तो हाराकिरी के नियम को ये मानते हैं, ये समुराई, ये तो नहीं मानता, ये तो अमेरिकन है। तो ये क्या करता है, ये जीवित रहता है। तो इसके कबीले के लोग को बड़ा आश्चर्य लगता है कि आखिर हाराकिरी के नियम को क्यों नहीं मानता, मर क्यों नहीं जाता। तो इसकी ये अपनी बहन के यहाँ इसको ठहराता है, क्योंकि सर्दियाँ आने वाली है, है ना। तो सर्दियों के बाद सर्दियों इसके साथ एक व्यक्ति को भी दिया जाता है जो इसको रक्षा करे। अब ये अपनी बहन के जो ठहराता है ना, तका उसका नाम होता है, वो उसी के पति को इसने मारा होता है युद्ध में। तो वो अपनी भावनाओं पे पूरी तरह से काबू करके ये जो है इस व्यक्ति की सेवा करती है इसकी, और चाहती भी है कि भाई इसको मार दे, ठीक है। अब सीखने लायक बात क्या है, ये सत्य घटनाओं पे आधारित है, ऐसा कई लोग मानते हैं, ठीक है। तो इसको ये कहते हैं क्या है कि भाई इसको मार दे, लेकिन ये कहता है इसको जीवित रहने दो, आखिर एक वजह से, किसी वजह से ये है। तो समय गुजरता है, समय गुजरने के साथ साथ जो है इस व्यक्ति, ये व्यक्ति है ना, बंदूक से लड़ने में तो माहिर है, लेकिन समुराई जो कुशल तलवारबाज है उसके सामने ये टिक नहीं पाता है। तो क्या होता है, एक युद्ध में लकड़ी की तलवार से दूसरा समुराई इसके साथ लड़ता है और इसको बार बार पटखनी खाता है, बार बार गिरता है, बुरी तरह गिरता है और फिर खड़ा हो जाता है, फिर गिरता है, फिर खड़ा होता है, फिर चोट खाता है, फिर खड़ा होता है, फिर चोट खाता है, फिर खड़ा होता है। ये जो सीक्वेंस है ना, ये छात्रों को बताता है कि लड़, अंतिम दर्द दम तक लड़ना चाहिए हमेशा ही। मूवी में जो भी छात्रों को मैंने दिखाया है, मैंने छात्रों को मूवी के ज़रिए खूब पढ़ाया है और बहुत सफल छात्र हुए हैं, मुझे अच्छा लगता है। और फिर मौका मिला तो फिर मैं मूवी के ज़रिए पढ़ाऊँगा, उम्मीद है कि कोई कॉपीराइट वगैरह आरे नहीं आएगा। तो इस तरह से हमें ये पता चलता है कि ये कितने जीवट हैं, यानी कि छात्र को जीवट होना चाहिए। पहले भी हमने देखा क्या, ज़्यादा इमोशनल नहीं होना चाहिए, इतना नहीं कि इमोशन हम पे हावी हो जाए। और दूसरा जीवट होना चाहिए कि फिर खड़े हो जाइए, फिर खड़े हो जाइए। फिर एक सीक्वेंस है जो मैं दिखाऊंगा ज़रूर, है ना, कभी भी मौका मिला, आज कल परसों जब भी मौका मिला दिखाऊंगा।
और साथ ये है वो तका। तो ये जापानी है। जापान में क्या है कि औरतें काम करती है, मर्द काम में हाथ नहीं बटाते, लेकिन ये तो अमेरिकन है तो इसके काम में हाथ बटाता है। जहाँ हम देखते हैं कि समय के साथ साथ कल्चर में और बाकी चीज़ों में बदलाव भी होते रहने चाहिए। कुछ हमें दूसरे संस्कृतियों से सीखने की ज़रूरत है और कुछ हमें अपनी संस्कृतियों से भी सहेजने की भी ज़रूरत है। तो क्या सहेजना है, क्या है, वो हमें खुद पे के सोच पे निर्भर करती है। जहाँ पे इंसानों में दरार पैदा होने लगे वो कभी भी संस्कृति का हिस्सा नहीं हो सकता है, है ना। बहुसंस्कृतिवाद हमने पढ़ा है ना, मल्टीकल्चरलिज्म पॉलिटिकल साइंस में, तो क्या हमने देखा है ना कि सभी संस्कृतियों को कैसे मिक्स करने से बेनिफिट होता है। तो ये तका है, इसका बड़ा अच्छा रोल है। तो इसके हस्बैंड को इसने मार दिया है तो ये बला की नफ़रत करती है इससे। लेकिन समय गुजरता है, इसकी कैद में रहते रहते समुराइयों के, ये समुराइयों के तौर तरीके को जब जानता है तो समुराइयों के प्रति ये सम्मान से भर जाता है और ये इस बात को समझ जाता है कि जो ओमुरा कर रहा है, जो पूंजीवाद से जिसको हम रिलेट कर सकते हैं, वो गलत कर रहा है। इससे तो बहुत बड़ा नुकसान है जापान के सब चीज़ों को, और अमेरिका अपना पूंजीवादी सिस्टम ढकेल रहा है। तो आखिर ये जो है अपने दम से ये आता है और बाद में हम लोग देखते हैं कि ये प्रैक्टिस करता है वापस से और एक जंग लड़ती है, सबसे बड़ी जंग लड़ी जाती है। और उस जंग में जो है ये जो है ना क्या होता है, जो सारे समुराई मारे जाते हैं, जितने भी समुराई होते हैं वो सब डिग्निफाइड मौत मरते हैं। इतने बुरी तरीके से सब मर रहे होते हैं जान बूझ के कि भाई बंदूक से लोग जीत नहीं सकते, लेकिन फिर भी लड़ने के लिए आते हैं और मारे जाते हैं। तो जो जापान की फ़ौज होती है वो भी घुटने टेक देती है उन समुराइयों के आगे में और हमले रोक दिए जाते हैं। लेकिन जो बच जाते हैं उनके सरदार समुराई के, वो बोलते हैं नहीं, हम हराकिरी के नियम से बंधे हुए हैं और हमने चूँकि युद्ध में अपना जो है जान नहीं मेरी गई और मैं बचा हुआ हूँ, ये सब सरदार की फ़ोटो है, तो तुम मेरी जान लेने में मेरी मदद करो। तो ये जो जो अब समुराई कल्चर को जान चुके हैं, हराकिरी के नियम को जान चुके हैं, वो सरदार की जान क्या करते हैं, ले लेते हैं। और सरदार की यानी कि इनकी जान ले, ये मित्र हैं इनके, बहुत अभिन्न मित्र हैं, लेकिन इसकी जान ले लेते हैं। यानी कि परिस्थितिवश अपने मित्र की जान लेना भी गलत नहीं है, ये तो स्वाभाविक सी बात है। वो तो परिस्थिति क्या उत्पन्न कर दे कहना बहुत मुश्किल है, तो समय बड़ा बलवान होता है। तो इसकी जान ले लेते हैं और बाद में ये चूँकि हराकरी के नियम से नहीं बंधे हुए हैं इसलिए ज़िंदा बच जाते हैं और राजा के पास पहुंचते हैं। और राजा को जो ये नहीं समझा पाए किसी कारणवश, वो ये समझा पाते हैं, राजा को इस बात को समझा पाते हैं कि आप जो कर रहे हैं उसके क्या नुकसान हैं, ये समझा पाते हैं। और एक बड़ा सा सौदा जो अमेरिका के साथ जापान का होने वाला था मैंजी के साथ, उसको रद्द कर दिया जाता है और जापान इसके बाद अपने बलबूते पे खड़ा होता है।
और आज भी हम जानते हैं कि जापान एक विकसित राष्ट्र है। द्वितीय विश्व युद्ध में इसने क्या तबाही मचाई थी, इसने, ये अलग कहानी है, लेकिन बाद में इसने फिर अपने आप को खड़ा कर लिया। तो जापान सोच वाई जो इतना बड़ा है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि जापान अपनी टेक्नोलॉजी को उसने डेवलप किया जापान ने, और जापान ने साथ साथ जो है अपने जो है मानवता के उच्च सिद्धांतों को भी अपनाया है साथ में। तो ये हमें देखने को मिलता है। तो शुरुआत में ही बताते हैं कि देवता की तलवार की पांच बूंदें समंदर में गिरी, जो पांच टापू बने। और जापान के लोग एक शब्द को भूलते जा रहे हैं और वो शब्द है सम्मान। ठीक है, तो बाद में क्या होता है कि बाद में ये व्यक्ति, ऐसा कहा जाता है कि ये बच गए या शायद ख़त्म हो गए, जो भी है, लेकिन इस बात के चांसेस ज़्यादा है कि ये बच गए। बच जाने के बाद ये वापस लौट जाते हैं इसके पास, इसी के पति को इन्होंने मारा था। और ज़िंदगी में बहुत कम लोगों को मिल पाती है वो चीज़ जिसको बोलते हैं सुकून, वो सुकून इनको मिल जाती है। इस मूवी से हम लोग का बहुत सारा सवाल का जवाब भी मिल जाता है कि क्या पैसा इम्पोर्टेंट है, क्या पद महत्वपूर्ण है, या सेवा महत्वपूर्ण है, सेवा और त्याग महत्वपूर्ण है, या क्या महत्वपूर्ण है। तो जहाँ तक मुझे इस मूवी से सीखने को मिला कि पैसा का जीवन में उतना महत्व नहीं है, क्योंकि उम्र बढ़ने के साथ साथ जो है ना सब चीज़ें बदलती चली जाती है। तो सबसे पहले और आखिरी में जो चीज़ ज़्यादा मायने रखती है वो मायने रखती है सेवा और त्याग, जिससे आदमी को लॉन्ग टर्म में जो है वो सुकून मिलता है। तो ये यहाँ है, तो छात्र को यहाँ इस मूवी से सीखना चाहिए कि उनका रूटीन जो है ना वो समुराइयों जैसा होना चाहिए, डेडिकेशन है वो समुराइयों जैसा होना चाहिए। इसके अलावा कभी नहीं हारने का जुनून होना चाहिए। और इसके अलावा जो उनके पास होना चाहिए कि भाई पुराने तौर तरीके अपनाने के बजाय उनको नए तौर तरीकों पर भी ध्यान देना चाहिए, नहीं तो समुराई जैसे मिट गए ना वैसे ये भी नुकसान में रहेंगे, मिटेंगे तो नहीं, नुकसान में रहेंगे। ठीक है, तो ये ये चीज़ जो है ना इस मूवी से हमें सीखने को मिलती है। तो हम लोग हमेशा बोलते हैं छात्रों को कि ये मूवी देखो, सिनेमा भी अगर छात्र हैं तो ऐसे सिनेमा को भी ना देखें जिससे उनका बुद्धि का सिस्टम जो है वो करप्ट हो जाए, बेकार हो जाए। और यहाँ से कई सारे सवाल भी बनते हैं जिसको ईजिली पकड़ा जा सकता है। तो कई सारे छात्रों के बारे में होती है ना कि खूब सिनेमा देखता था फिर भी सेलेक्ट हो गया। अरे भाई सिनेमा जो देखता था उस सिनेमा का सिलेक्शन देखो कि कौन सा सिनेमा देखता था। अगर हम लोग निरहुआ का सिनेमा देखेंगे तो बहुत नुकसान में रहेंगे। ठीक है, भोजपुरी देखेंगे तो उसके अपनी हानियाँ हैं। मनोरंजन नहीं करना है छात्रों को, मनोरंजन कर, का एडवांस लेवल, नशा ही करना है तो क्यों नहीं तगड़ा नशा करें, क्यों छोटे से नशा को करना। ठीक है, फिर मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।